आज रास्ता बना लिया तो कल मंजिल भी मिल जाएगी, आज रास्ता बना लिया तो कल मंजिल भी मिल जाएगी। और हौसलों से भरी ये कोशिश, हौसलों से भरी ये कोशिश एक दिन ज़रूर रंग लाएगी। जय हिंद साथियों, आज के इस वीडियो के अंदर हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को मेंशन करने वाले हैं। आज के इस वीडियो में हम समझने वाले हैं faraday ke vidyut chumbakiy preran ke niyam को। फैराडे जी ने वैद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना को समझाने के लिए दो नियम दिया और उसी दोनों नियम को आज हम बहुत ही सिंपल वे में एक्सप्लेन करने वाले हैं। चलिए यहाँ से देख लेते हैं सबसे पहले कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण होता क्या है। ध्यान से समझिएगा दोस्तों, बहुत ही प्यारा सा टॉपिक है, आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है ये। जैसे देखिए, एक मान लेते हैं इधर कुंडली है, ध्यान से समझना कि मान लेते हैं हमने क्या है, ये क्या है, एक कुंडली है। अब ये मत देखिएगा कि दो मार्कर है, है ना, कुंडली बनाया है, एक कुंडली है और इधर एक मैग्नेट है। क्या होता है कि मान लेते हैं तार की एक कुंडली बनाई है और इधर एक चुंबक है। जब किसी कुंडली और क्या चुंबक के बीच में एक आपेक्षिक गति हो, चाहे आप इस कुंडली को पास लाएं या फिर इस चुंबक को पास लाएं, है ना, दोनों के बीच में जब आपेक्षिक गति होती है दोस्तों, तो इन दोनों के बीच में एक विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है, है ना। एक क्या होता है, एक बल उत्पन्न हो जाता है और इसी घटना को, यानी इस विद्युत वाहक बल के उत्पन्न होने की घटना को कहा जाता है विद्युत चुंबकीय प्रेरण। अब इसके नियम को हम समझ लेते हैं कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधित जो फैराडे का नियम है वो नियम क्या कहता है। उस नियम को समझाने के लिए ही इन्होंने दो नियम दिए हैं। जो पहला देख लेते हैं, जो पहला नियम है दोस्तों वो क्या है कि जब किसी, पहले इसके हम कथन को देख लेते हैं कि जब किसी बंद परिपथ से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन होता है तो परिपथ में विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है और इस बल के कारण परिपथ में एक प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाती है और यह धारा तब तक प्रवाहित होती रहती है जब तक कि चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता रहता है। तो चलिए दोस्तों, इस पहले नियम को एक डायग्राम के माध्यम से समझ लेते हैं। मान लेते हैं कि क्या एक यहाँ से कोई एक मैग्नेट है, ठीक, क्या है, कोई एक चुंबक है और इस चुंबक से दूर इसके सामने यहाँ पर हम क्या मान लेते हैं कि कोई कुंडली है, ठीक है ना, कोई क्या है दोस्तों, कुंडली है।
कुंडली। अब उसके बाद जब क्या होता है, हमने भी बताया ना कि कोई कुंडली है और ये चुंबक है, इनके बीच आपेक्षिक गति होगी, यानी आगे पीछे जब करोगे तो क्या होता है, इनके कारण दोनों के में एक आपेक्षिक गति उत्पन्न होती है और जिसके कारण क्या होता है, एक विद्युत वाहक बल जनरेट हो जाता है। तो मान लेते हैं क्या है कि इस चुंबक से जो चुंबकीय बल रेखाएं हैं वो क्या है, निकल रही हैं। इस चुंबक से चुंबकीय बल रेखाएं हम मान लेते हैं कि निकल रही हैं, ठीक, चुंबकीय बल रेखाएं निकल रही हैं। अब देखिए क्या होता है कि जब किसी चुंबक से ये चुंबकीय बल रेखाएं निकल रही हैं और इसके सामने क्या है, कुंडली रखी है, तो इस कुंडली से जब हो करके ये प्रवाहित होती हैं तो चुंबकीय बल रेखाओं के कारण इस कुंडली में हलचल होगी, यानी इस कुंडली में एक बल का अनुभव किया जाएगा जिसे कहते हैं, क्या कहते हैं दोस्तों, विद्युत वाहक बल कहते हैं। ठीक, क्या बोलते हैं, विद्युत वाहक बल बोलते हैं। और इस बल के कारण इस कुंडली में एक स्वतः ही अपने आप एक धारा उत्पन्न हो जाएगी जिसे बोलते हैं प्रेरित धारा। अब इस धारा को हम कैसे ज्ञात करते हैं, इस कुंडली में एक धारा मापी यंत्र लगा करके, ठीक है ना, इस कुंडली में एक धारा मापी यंत्र लगाएंगे जिससे पता चल जाता है, उसमें धारा मापी यंत्र में जब विक्षेप होता है तो हमें पता चलता है कि इस कुंडली में कोई हलचल हो रही है, यानी धारा उत्पन्न हो गई है। यही नियम तो हमने यहाँ पर लिखा है ना कि जब किसी बंद, यहाँ से क्या होता है, बंद परिपथ से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स के मान में, चुंबकीय फ्लक्स के का मान का मतलब यही चुंबकीय बल रेखाओं से है, ठीक, परिवर्तन होता है दोस्तों तो परिपथ में एक विद्युत वाहक बल, इसमें एक विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है और इसी के कारण इसमें एक प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाती है और यह धारा तब तक होती, इसमें उत्पन्न रहेगी दोस्तों, तब तक प्रवाहित होती रहेगी जब तक कि चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन होता रहेगा। जैसे ही चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन नहीं होगा यानी शून्य हो जाएगा उसका मान, तुरंत ही धारा भी बंद हो जाएगी। ठीक, समझ में आ गया, ठीक है ना। चलिए अब दूसरे नियम को देख लेते हैं। ये भी क्या है, विद्युत, देखिए वैसे दोनों नियम क्या है कि दोनों मिलते जुलते हैं, लेकिन थोड़ा इनको क्या है कि थोड़ा सा परिवर्तन किया गया। इसमें विद्युत वाहक बल को ज्ञात करने से संबंधित नियम है और इसमें क्या है कि जो विद्युत वाहक बल का आंकिक मान ज्ञात करने से संबंधित है। ठीक, इसमें क्या है कि प्रेरित विद्युत वाहक बल, ध्यान से समझिएगा, प्रेरित विद्युत वाहक बल का जो मान होता है वो चुंबकीय फ्लक्स के परिवर्तन के ऋणात्मक दर के बराबर होता है। यानी चुंबकीय फ्लक्स क्या होता है, ये जो विद्युत वाहक बल होता है दोस्तों, इसका मान होता है वो चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स यानी डेल्टा फाई के परिवर्तन के ऋणात्मक दर के दर यानी डेल्टा टी के बराबर होता है। यही क्या होता है, पहला नियम है, सॉरी यही क्या होता है, फैराडे का दूसरा नियम हो जाता है। ठीक, क्या होता है, E बराबर माइनस का delta phi upon delta T. Delta phi का मतलब क्या है दोस्तों, डेल्टा फाई का मतलब क्या है, phi two minus phi one, phi two minus phi one. और ज़रूरत पड़े तो यहाँ से डेल्टा टी यानी समय दर को हम यहाँ से T two minus T one ये चीज़ लिख सकते हैं। ठीक है ना, ये चीज़ आप लिख सकते हैं। अब इसमें थोड़ा सा और देख लेते हैं, कभी कभार इस मान लेते हैं कि देखिए इस पे भी न्यूमेरिकल आते हैं, लेकिन अगर हम मान लेते हैं दोस्तों कि यदि, यदि कुंडली में, यदि कुंडली में फेरों की संख्या, फेरों की संख्या क्या एन हो तो जब कुंडली में फेरों की संख्या एन हो तो ऐसी सिचुएशन में ये जो फार्मूला हो जाता है वो हो जाता है E बराबर माइनस का N delta phi upon delta T, ये फार्मूला हो जाता है। ठीक, कब, जब कुंडली में फेरों की संख्या दी हो तो ऐसी सिचुएशन में ये फार्मूला हो जाता है। ठीक है ना, जहां एन क्या है, कुंडली में फेरों की संख्या, डेल्टा फाई क्या है, चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन, डेल्टा टी क्या है, ये है समय दर। ठीक है ना, ये इसका नियम होता है। अब यहाँ से एक क्वेश्चन और बनता है कि ये माइनस क्या है, आखिर माइनस क्यों लगाते हैं, इसमें ऋणात्मक क्यों होता है। तो देखिए ऋणात्मक होने का कारण क्या है दोस्तों कि जो प्रेरित विद्युत वाहक बल होता है, ये जो ई का मान होता है, वो सदैव चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन का विरोध करता है। हमेशा क्या करता है कि चुंबकीय फ्लक्स के परिवर्तन का विरोध करता है और इसके कारण यहाँ पर माइनस लगा हुआ है। आपने पढ़ा होगा लेंज का नियम, तो लेंज का नियम यही नियम है। ठीक है ना, लेंज का नियम यही नियम है कि प्रेरित विद्युत वाहक बल, ठीक, अथवा जो प्रेरित धारा है उसकी दिशा सदैव ऐसी होती है कि यह उस कारण का विरोध करती है जिसके कारण यह स्वयं उत्पन्न होती है। और यही नियम क्या लेंज का नियम कहते हैं। अगर कभी आए तो आपको ये लिखना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये बस इतना सिंपल सा प्यारा सा एक टॉपिक था। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम मिलते रहते हैं ऐसे ही मज़ेदार शानदार टॉपिक के साथ। और हमारा भी एक टारगेट है कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। जितने इंपॉर्टेंट डेरिवेशन हैं एक एक करके सबका पोस्टमार्टम करेंगे मेरे दोस्त, इसलिए प्यार और सपोर्ट को बनाए रखें। मिलते हैं किसी और मज़ेदार टॉपिक के साथ। जय हिंद।